हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक बार से फिर से स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना नेक्स्ट क्लास जो कि है आपका Blood Relation। और यहाँ से हमने लास्ट क्लास में हमने पीवाई क्वेश्चन समझे थे और इसके साथ से इसके साथ में ही हमने कुछ बेसिक चीज़ों को भी अपना समझा था। तो आज की जो क्लास होने वाली है वो आपकी होगी पीवाई क्वेश्चन बेस्ड। उसमें सारे जो क्वेश्चन आए हुए क्वेश्चंस हैं वो एसएससी के द्वारा या अदर एग्जाम में वो क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। तो आप लोग जो है प्रैक्टिस कीजिए, आपको जो है Blood Relation टॉपिक है ये भी आपका जो है बहुत कहना है कि आपको ये हेल्प करेगा और ये एग्जाम में आपको पूछा ही जाता है। तो पहला आपका क्वेश्चन है आज, जैसे कि आपसे बोला गया है क्वेश्चन में दिया गया है कि एन वाई का भाई है, तो डायरेक्टली जैसे जैसे आपको दिया जाता है वैसे वैसे आप डायग्राम बना चले। सीधा सा बोला है कि एन जो है वाई का भाई है, तो एन किसका भाई है, वाई का, तो वाई का भाई बनाया, ठीक है। आप डायग्राम बनाओ। और वाई बी की बहन है और वाई जो है वो बी की बहन है, सेम जनरेशन में आ जाएँगे। बी जेड की पत्नी है, बी जो है वो जेड की पत्नी है, जेड की पत्नी है तो हस्बैंड। तो आपका रिलेशन बनाते चले जाओ। और जो हस्बैंड वाइफ होते हैं कपल के बीच में जो मैंने बताया था रिलेशन वो बनाते हैं, आप दो लाइनें कह देते हैं तो आपको कंफर्म रहता है कि ये हस्बैंड और वाइफ है। और सी वाई की माँ है, और जो और जो है और सी जो है वो वाई की माँ है, सी वाई की मदर है। जेड का सी से क्या संबंध है? अब देखिए ये एक चीज बताइए, जब ये इसकी बहन है और तो ये सी की भी मदर होगी, ठीक है, तो जेड की कौन हो जाएगी, सास, कौन हो जाएगी आपकी भाई दामाद। अब आपसे पूछा है जेड का सी से क्या संबंध है, जेड का सी से क्या संबंध है, तो जेड जो होगा वो क्या होगा आपका दामाद, सन इन लॉ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है कि एक लड़के की तस्वीर को इशारा करते हुए मोहन ने कहा। देखिए आपको सबसे पहले इसमें आपको दोनों ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को लिखना है कि जो जिस तरीके से आपको ऑब्जेक्ट दिए हुए हैं। जैसे कि मान लीजिए एक लड़के की तस्वीर को इशारा करते हुए मोहन ने कहा। अब लड़का, लड़के की तस्वीर को इशारा करते हैं और मोहन, तो सबसे पहले आप लिखो लड़का और मोहन। तो इसको जैसे जैसे बोलता है वैसे वैसे आप करते चले जाओ। मोहन ने कहा वह मेरी माँ के पति, तो मोहन ने कहा वह मेरे माँ के, तो मोहन कह रहा अपनी माँ, मेरी माँ के पति, हस्बैंड मतलब इसके पिता, पति का भाई है, पति का भाई कौन है, पति का भाई भाई ये लड़का है, पति का वह भाई, पति का भाई है, वह लड़का मोहन से किस प्रकार संबंधित है, वह लड़का मोहन से किस प्रकार संबंधित है, चाचा। तो डी ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आपको जो सीधा डायग्राम बनाओ डायरेक्टली आपको समझ में आ जाएगा भाई ये इसके पिता, ये इसका चाचा। डायरेक्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नवनीत ने एक महिला की फोटो की ओर इशारा करते हुए, नवनीत ने एक महिला की फोटो की ओर इशारा करते हुए, देखिए एक व्यक्ति है नवनीत और एक है महिला।
महिला की ओर इशारा करते हुए कहा, वह मेरी बहन, इसकी कौन बहन, नवनीत की। इस महिला को जरा मैं थोड़ा सा हटा देता हूँ बना लेके, नवनीत की बहन, वह मेरी बहन, मेरी बहन की माँ, माँ की, माँ की बहन, बहन है। कौन? यह है महिला। इस महिला की तो बात चल रही है। तो उस महिला का नवनीत से क्या संबंध है? तो इसकी ये मौसी जी होंगी, है ना, और ये इसका होगा भतीजा। तो वह उस महिला का नवनीत से क्या संबंध है? मौसी। तो सी ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। तो जो इशारे वाले क्वेश्चन है, पॉइंटिंग वाले क्वेश्चन है, उन क्वेश्चनों को भी आप इस तरीके से कर लेंगे डायग्राम के थ्रू, तो बिल्कुल भी आपका कभी भी आंसर गलत नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है क्यू आर की बहन है, क्यू जो है, क्यू आर की बहन है, सेम जनरेशन में आएगा। पी क्यू का पिता है, पी जो है वो क्यू का पिता है, पॉजिटिव। एस टी का बेटा है, एस टी का बेटा, तो अब इसका कोई रिलेशन नहीं है। आर एस का भाई है, आर जो है आर एस का भाई है और एस टी का बेटा है, एस जो है वो टी का बेटा है। अब देखो ये बहन भाई हैं तो ये दोनों कौन हो जाएंगे? पति पत्नी। ये निगेटिव होगा। कैसे निगेटिव? पति पत्नी हो गए दोनों, पी और टी। तो टी का पी से क्या संबंध है? तो टी जो है पी की क्या होगी आपकी? पत्नी, वाइफ। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राम ने एक तस्वीर को इशारा करते हुए कहा, राम, राम ने एक तस्वीर को इशारा, देखिए यहाँ पे राम है, राम ने एक तस्वीर को इशारा करते हुए कहा, इशारा करते हुए कहा, तस्वीर को भी लिख ही लेते हैं, तस्वीर को इशारा करते हुए कहा, तस्वीर में दिख रही महिला, चलो ये महिला है, महिला मेरे पिता, मेरे पिता की बहन, की बहन की माँ, माँ के इकलौते बेटे, माँ के इकलौते बेटे की पत्नी है। तो मतलब इसकी वाइफ की बात चल रही है भाई, इसकी माँ, माँ के बेटे, मतलब इसकी भी मदर होगी भाई, ये इसका बेटा, ये इकलौता बेटा है और उसकी पत्नी, तो इसके पिता की पत्नी, तो राम का, तो ये महिला ही, तो ये महिला ही तो है जो वाइफ है, ये महिला ही की तो बात चल रही है, इस महिला की। तो राम का और इस महिला का क्या संबंध होगा भाई? महिला का राम से क्या संबंध होगा? माँ का। बी ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। अशोक के भाई की बहन राम के बेटे की राहुल की पत्नी है। सबसे पहले अशोक, अशोक के भाई, अशोक का भाई लिखो, सीधा सीधा जैसे बोला जाता है वैसे लिखते चले जाओ। अशोक के भाई की बहन, अशोक के भाई की बहन मतलब अशोक की भी बहन ही होगी। भाई के बहन, राम के बेटे, राम के बेटे, राम के बेटे, मान लीजिए राम है और राम के बेटे राहुल की पत्नी है। ये बहन जो है किसकी है? राहुल की। और राहुल किसका बेटा है? राम का। ठीक है, राहुल जो है रा, राम के बेटे की, राम के बेटे राहुल की पत्नी है। तो यही तो है बिल्कुल। अशोक का राहुल की बेटी से क्या संबंध है? अशोक का राहुल की बेटी, तो मतलब इसकी भी बेटी होगी भाई और इसकी भी बेटी होगी, निगेटिव। अशोक देखो, अशोक की बहन ये भी है, तो ये मामा ही तो लगेगा। कौन होगा? पिता का भाई, माँ का भाई, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। डायग्राम बनाया, आंसर आपकी आंखों के सामने, आंसर आपकी आंखों के सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन, एम एन का भाई है, एम क्या है भाई? एम एन का भाई है, तो सीधा सीधा लिखो एम किसका भाई है? एन का भाई है। एल एम का पिता है, एल जो है वो एम का पिता है, पिता। एन ओ की बहन है, एन जो है वो ओ की बहन है, निगेटिव। ओ पी की बेटी है, ओ जो है वो किसकी बेटी है? पी की। और ये निगेटिव, ये पॉजिटिव, दोनों हस्बैंड वाइफ बन गए। अब ऐसे पी का एन से क्या संबंध है? तो पी जो है, पी का एन से क्या संबंध है? पी का जो है एन से माँ, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बढ़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन है ई एफ का भाई है, ई ई जो है भाई है आपका एफ का। डी ई की पत्नी है, डी जो है ई की पत्नी है, दोनों हस्बैंड वाइफ का। एच जी एच का पिता है, जी जो है एच का पिता है। एफ जी की बहन है, एफ जो है वो जी की बहन है, एफ जी की बहन है। और एच जो है, जी जो है एच का पिता है, जी जो है वो एच का पिता है। ई जी से कैसे संबंध है? ई जो है जी से कैसे संबंधित है ये पूछा है। देखो ई ये रहा और जी आपका ये रहा, तो आपको बताना है कैसे। देखो एक चीज देखिए, ये इसका भाई है तो ये इसका भी तो भाई होगा, जब ये इसकी बहन है तो दोनों क्या हो जाएंगे? भाई। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, एक ही जनरेशन में तो भाई होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है आपको, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, देखिए वो दिला है जे एल का भाई है, जे जो है जे भाई, भाई है आपका एल का। एच जे की पत्नी है, एच जो है वो जे की वाइफ है।
एच। एन पी की बहन है, एन पी की बहन है, पी है नहीं, तो एल एन का पिता है, एल जो है वो एन का पिता है और बोला है एन पी की बहन है, एन पी की बहन है। एच एन से कैसे संबंधित है? एच, अब देखो ये इसके पिता और इसके बाद तो ये इसके चाचा, तो ये होंगे इसकी चाची, चाची जिसको बोलते हैं आंट। तो बताओ पिता के भाई की पत्नी कौन होगी? पिता के भाई की पत्नी कौन होगी आपकी? चाची। तो सी ऑप्शन आपका राइट। नेक्स्ट, आई के का भाई है, सीधा सीधा सा बनाओ भाई, आई के का भाई है तो आई किसका भाई है? आई आपका के का भाई है। एच आई की पत्नी है, एच जो है वो आई की पत्नी है। सेम क्वेश्चन है क्या? देखते हैं, चलो कोई बात नहीं। एल जे की माँ है, एल जो है वो जे की माँ है, पहले पहले के जे का भाई है, के जो है जे का भाई है और एल जो है जे की पत्नी माँ है, एल जो सॉरी जे जो है वो एल की मदर है, इसकी एल की। उसके बाद देखो पूछा है के एल से क्या संबंध है, के जो है एल से कैसे संबंधित है? भाई देखो ये इसका भाई, तो के जो है चाचा होगा, कौन होगा? चाचा, तो भांजा भतीजा। तो के एल से, के जो है एल से कैसे संबंधित है, के जो है एल से कैसे संबंधित है, के एल से कैसे संबंधित, मामा मैटरनल अंकल तो नहीं आएगा। देखो क्योंकि आपकी ये मदर है, सीधी सी बात देखो भाई ये इसका बेटा है और ये इसकी मदर होगी, बेटी या बेटा होगा कोई भी होगा, और ये इसका भाई है, तो इसका कौन होगा? ये आपका मामा, तो के का कौन हो जाएगा? मैटरनल अंकल, ये तो होगा बी, बी ऑप्शन आपका जो है राइट हो जाएगा, क्योंकि उसने पूछा है के एल से कैसे संबंधित है, मामा से। नेक्स्ट, यदि एच आर की बेटी है, यदि एच जो है वो आर की बेटी है, आर की बेटी है, आर एस का पिता है, आर जो है वो एस का पिता है, ठीक है, तो ये बहन भाई या भाई बहन जो भी। एस टी का बेटा है, एस जो है वो टी का बेटा है, बेटा, तो ये दोनों भाई कैसा के हस्बैंड वाइफ। टी एन की बेटी है, टी जो है वो एन की बेटी है, तो एच का एन से क्या संबंध है? देखिए नाना टी एच जो है, अब देखो यहाँ पे भाई ये एच की मदर होगी, ये एच की माँ होगी, ठीक है। अभी या तो पिता हो सकता है या पॉजिटिव या निगेटिव, दोनों कंडीशन हो सकती है इसके साथ में, एन के साथ में, तो या तो नानी या नानी। अब पूछा है तो एच का एन से क्या रिलेशन है, तो एच जो है, एच क्या होगा उसका नातिन, क्या होगा? बेटी, बहू, भांजी, भतीजी या बेटी की बेटी? तो ये हो जाएगा बेटी की बेटी। ए ऑप्शन जो आपका राइट होगा, बेटी की बेटी, ए ऑप्शन आपका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमन ने एक लड़की की फोटो की ओर इशारा करते हुए कहा, सुमन, अब यहाँ पे देखो सुमन ने एक लड़की की फोटो को इशारा करते हुए कहा, सबसे पहले लिखो सुमन। सुमन ने एक लड़की की फोटो की ओर इशारा करते हुए कहा, लड़की की फोटो मान लीजिए लड़की है, करते हुए कहा वह मेरे भाई, चलो इसको हटा देता हूँ मैं अभी, अब लिखो यहाँ पे भाई, इसलिए हटा, आगे बढ़ा भाई, कुछ कंडीशन और आती तो और इसको फिर लेके चलते। भाई के पिता, सुमन के भी पिता होंगे, भाई के पिता की बेटी, भाई के पिता की बेटी, भाई के पिता की बेटी है, भाई के पिता की बेटी है कौन? वो महिला। अब महिला में ये खुद भी हो सकती है सुमन। उस लड़की का सुमन से क्या संबंध है? तो उस लड़की का सुमन से क्या होगा? बहन। अलग अलग बात है तो दोनों ही अलग होंगे, तो सीधी सी बात है, बहन एक ही रेंज में आ रही है तो बहन ही तो होंगी। नेक्स्ट, फोटो में, एक फोटो में एक महिला को इशारा करते हुए भीम ने कहा, महिला लिख लो भैया, महिला लिखो भाई, ठीक है, क्या है आपको पहले महिला, तो आपको ऐसे कोऑर्डिनेट करना है। देखो जो ऑब्जेक्ट है और सब्जेक्ट, उन दोनों को लिख लो, तो ऑब्जेक्ट महिला और भीम को दोनों को लिखो, जो हमें यहाँ पे खत्म होगा, जैसे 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 बोला जाता है वैसे वैसे आपको करते जाना है इसमें, ठीक है, जैसे जैसे बोला जाता है। अब उन्होंने बोला, भीम ने कहा वह मेरी माँ, किसने कहा? भीम ने कहा वह मेरी माँ, मतलब भीम की माँ, माँ के बेटे, माँ के बेटे मतलब इसका भाई होगा भाई, माँ के बेटे की एकमात्र कौन है? बहन है। कौन? ये महिला जिसको हमने बात करा, महिला, उस महिला का भीम से क्या संबंध है भाई? बहन का ही तो होगा। डी ऑप्शन आपका राइट आ गया। बस सीधा सा आपको डायग्राम बना दिया, आंसर आपके सामने होता है। दूसरा क्वेश्चन फिर आपका, अभी देख, देखो हमने अभी तक सिर्फ सिंपल टाइप के और इशारे वाले क्वेश्चन ही कर रहे हैं, दो टाइप के क्वेश्चन ही, अभी कोडिंग फॉर्म वाला कोई क्वेश्चन नहीं आया, आगे बढ़ते रहेंगे तो शायद मिलेंगे। भार, भारती छवि की बहन है, भारती किसकी बहन है भाई? छवि की। ओके, अवनी भारती की माँ है, अवनी भारती की मदर है, तो छवि की भी मदर होगी। छवि ध्रुव की पत्नी है, छवि जो है, छवि ध्रुव की पत्नी है, ध्रुव की पत्नी है। ध्रुव ईशा का पिता है। ध्रुव जो है ईशा का पिता है, पॉजिटिव है, सीधी सी बात है, तो छवि इसकी माता होगी। ईशा की नानी कौन है? भाई देखो ईशा की नानी अवनी है, बी ऑप्शन। इसकी मदर होगी क्योंकि ये छवि की और इसकी माँ इसकी माँ, सीधा से पहुंच जाओ। नेक्स्ट, एक लड़की की तस्वीर को इशारा करते हुए श्रेय ने कहा उस आदमी का इकलौता बेटा। एक लड़की की तस्वीर को इशारा करते हुए श्रेय ने कहा, लड़का लिखो, चाहे तो आप वैसे भी कर सकते हैं, डायरेक्ट भी यदि आप पढ़ने के बाद समझ सकते हैं तो कर सकते हैं, बट समझने से जैसे आप समझते हैं मन मन में उसका इससे रिलेशन करके करते हैं तो बाई मैं बता रहा हूँ आपकी कहीं ना कहीं गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। यदि आप डायग्राम से करते हो हंड्रेड परसेंट श्योर है आंसर सही आता है। एक लड़के की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए श्रेय ने कहा, एक है श्रेय, श्रेया ने कहा वह उस आदमी का, एक लड़की की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए श्रेय ने कहा वह उस आदमी का इकलौता बेटा है। कौन? लड़का। आदमी है कोई और उस आदमी का इकलौता बेटा है ये लड़का। तो मेरे पिता इकलौते बेटे के बेटे का पिता है, जो मेरे पिता, अब इसके पिता हैं भाई, इसके पिता के इकलौते बेटे, जो मेरे पिता के इकलौते बेटे, मतलब इसका भाई होगा, बेटे के बेटे, इकलौते बेटे के बेटे, बेटे का कौन है? पिता। पिता कौन है? लड़का। और वो आदमी कौन है? उसका पिता। कौन है आदमी? उसका, ये आदमी यहाँ पर आ जाएगा। डायग्राम पूरा बना। अब देखो आपसे पूछा है वह लड़का श्रेय से कैसे संबंधित है, वह लड़का श्रेय से कैसे संबंधित है? उसका पिता ही तो होगा। तो आपका ए ऑप्शन आपका जो है राइट आ जाएगा, ए ऑप्शन आपका जो है राइट आ जाएगा, ए ऑप्शन जो है इसका राइट आ जाएगा। ए आएगा कि अच्छा वह लड़का, सॉरी यार पिता नहीं होगा भाई, बेटे के पिता, तो ये आ जाएगा आपका बेटा, ये आ जाएगा भतीजा। वह लड़का श्रेय से, वह अच्छा श्रेय से पूछा ना भाई, इससे पूछा श्रेय से। देखो श्रेय जो है इसका भाई होगा, श्रेय मान लो इसके पिता, ये तो पिता ही होगा, बट आपसे श्रेय से पूछा है, मैंने गलत बताया कि आपको इसका रिलेशन बना दिया, तो इसका पिता ही होगा, बट लड़के का श्रेय से, तो लड़का जो श्रेय, एक मिनट दोबारा बनाता हूँ, कुछ कंफ्यूज हुआ इसमें।
यहाँ पे है श्रेय, श्रेया है ना, श्रेया ने कहा वह उस आदमी का इकलौता बेटा है जो मेरे पिता, भाई इसके पिता, पिता जो मेरे पिता के इकलौते बेटे, मेरे पिता के इकलौते बेटे मतलब इसका भाई और इसका ये बेटा, मेरे पिता का इकलौता बेटा भाई, इकलौते बेटे के बेटे, इकलौते बेटे के बेटे का पिता, इकलौते बेटे, इकलौता बेटा और बेटे के कौन होगा? पिता, पिता है, इकलौते बेटे के बेटे का पिता है। कौन? ये लड़का। तो वह लड़का श्रेय से कैसे संबंधित है? पिता के, श्रेय के भाई के बेटे, मेरे पिता के इकलौते बेटे, इकलौता बेटा नीचे मतलब इसका भाई, बेटे के बेटे का, बेटे के बेटे का पिता है वह लड़का। अब लड़का तो भाई आपका यहीं आएगा, लड़का, लड़का, लड़का यहाँ नहीं आएगा भाई, लड़का नीचे आएगा, सॉरी, लड़का आएगा आपका यहाँ पर, बेटे के पिता हैं तो लड़का नीचे आएगा। अब देखो यहाँ पे जैसे कनेक्ट करेंगे आप पूछो श्रेय, तो जैसे आप देखिए श्रेय देखिए यहाँ पे इसके पिता, मान लीजिए पिता यही हैं, तो ये दोनों भाई हैं, ये दोनों भाई, तो इसका कौन होगा? ये भतीजा, इसका कौन होगा? भतीजा, तो बी ऑप्शन इसलिए आपका राइट हो जाएगा। नेफ्यू होगा ना, भाई का बेटा, क्योंकि लड़का पिता नहीं होगा, लड़का खुद ये बेटा है, ठीक है, राइट कर लेंगे प्लीज। रिया ने एक आदमी की तस्वीर को इशारा करते हुए कहा, रिया, तो लिखो यहाँ से सबसे पहले आप लिखो रिया। रिया ने एक आदमी की ओर इशारा करते हुए कहा, वह मेरी माँ, रिया की मदर, वह मेरी माँ के इकलौते बेटे, माँ का इकलौता बेटा मतलब इसका भाई और इसकी मदर का बेटा, एक इकलौते बेटे, इकलौते बेटे का पिता है, इकलौते बेटे का पिता है, तो इकलौते बेटे का पिता यहाँ पर, तो इसकी माँ का कौन हो जाएगा? इकलौते बेटे का पिता है, तो इसके ये ये हस्बैंड वाइफ हो गए दोनों, बेटे के पिता है। रिया उस आदमी से किस प्रकार संबंधित है? भतीजी, माँ। तो रिया उस आदमी से किस प्रकार संबंधित है? तो रिया बेटी होगी भाई, क्योंकि ये इसके पिता ही होंगे, इसके पिता होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह। एक फोटो में एक आदमी को इशारा करते हुए शिवांगी ने कहा वह मेरी माँ। तो सबसे पहले यहाँ पर शिवांगी लिख लो। शिवांग ने कहा वह मेरी माँ के भाई, माँ के भाई का भाई का पिता, पिता है कौन? आदमी, फोटो वाला आदमी। उस आदमी का शिवांग से क्या संबंध है? भाई देखो, तो इसकी माँ के भी तो पिता होंगे, तो इसके नाना होंगे, और ये होगा नानी और नातिन, तो ये हो जाएगा नाना, तो मैटरनल ग्रैंडफादर। आगे बढ़ो, यदि पैनी लॉर्ची की भाई की बेटी है, पैनी, यदि पैनी लॉर्ची की भाई की, तो लॉर्ची आपका अलग है, लॉर्ची के भाई की क्या है बेटी, कौन? पेनी, बेटी है तो निगेटिव, बेटी भाई की बेटी की माँ है, भाई की बेटी की माँ, भाई यार ये ये माँ यहाँ पर आ जाएगी भाई, ये बेटी होगी इसकी, बेटी की माँ मतलब इसकी वाइफ पेनी, निगेटिव पॉजिटिव। तो पूछा है तो पेनी का लॉर्ची से क्या संबंध है? पेनी का लॉर्ची से होगा देवर का, पेनी का, पेनी का लॉर्ची से भाभी, ब्रदर वाइफ बी, ऑप्शन आपका राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी, ए बी का अर्थ है ए बी का भाई है। अब ये कोडिंग फॉर्म वाला क्वेश्चन अब आया। आप सबसे पहले जब जब कोडिंग फॉर्म मिले और ऐसा कुछ आपको मिले तो आपको सीधा से इस इक्वेशन का सॉल्यूशन करना है। इस इक्वेशन का सॉल्यूशन आपको जो है करना है। देखिए उसने बोला D at the rate N, तो एट द रेट का अर्थ क्या है? एट द रेट का अर्थ है ए एट द रेट बी का अर्थ है ए बी की पुत्री है। तो जो है डी जो है वो डी आपकी पुत्री है एन की, ठीक, और एन जो है पुत्री है आपकी एच की, क्योंकि एट द रेट है। देखो यहाँ पे भी एट द रेट, यहाँ पे भी एट द, अब आता है एंड, एच और वाई के बीच में, और एंड का अर्थ है A and, A and B का अर्थ है ए बी का पति है, तो एच जो है पति है भाई आपका किसका, वाई का।
ये वाइफ, यहाँ तक क्लियर। फिर एट द रेट, फिर देखो जो वाई जो है वो पुत्री है आपकी एफ की, ये एफ की पुत्री है। परसेंटेज का अर्थ देखो, ए परसेंटेज बी का अर्थ है ए बी की पत्नी है, तो एफ जो है वो बी की क्या होगी, पत्नी होगी। एफ जो है पत्नी होगी आपकी किसकी भाई, वी की, और ये पति। डायग्राम बन गया। अब आपको रिलेट करना है तो एन एफ से किस प्रकार संबंधित है। देखिए एन आपका नीचे है और एफ आपका ऊपर। देखो ये इसके पिता, ये इसके पिता और इसकी मदर, और मदर की मदर है तो आपकी कौन होगी, नानी, उसकी कौन होगी, नानी। अब आपसे पूछा तो एन एफ से किस प्रकार संबंधित है, एन जो है एफ से किस प्रकार संबंधित है, पुत्र, पुत्रवधु, पुत्री, पुत्री की पुत्री, पुत्री की पुत्री। सी ऑप्शन आपका जो है राइट हो जाएगा, सी ऑप्शन आपका जो है राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, फिर आपको ऐसे दिया है। अब देखिए इसमें है डब्लू परसेंटेज डी। अब फिर से इसका परसेंटेज का अर्थ देखो, परसेंटेज का अर्थ है ए बी की पत्नी है, तो डब्लू जो है, डब्लू पत्नी है आपकी डी की, पॉजिटिव। फिर हैज दिया है, हैज का अर्थ है ए बी का भाई है, तो डी जो है भाई है आपका जी का। ठीक है, यहाँ तक हम कंप्लीट। फिर एट द रेट का देखो, एट द रेट का अर्थ है ए बी की पुत्री है, तो जो जी है वो पुत्री है बी की, तो जी जो है वो पुत्री है आपकी बी की। ठीक, उसके बाद देखो एंड, एंड का अर्थ है ए बी का पति है, तो बी जो है एम का पति है, यहाँ तक बढ़े, बी जो है वो एम का पति है और एम वाइफ हो जाएगी। उसके बाद देखिए and the rate, at the rate, at the rate का अर्थ है ए बी की पुत्री है, ए बी की पुत्री है, तो एम जो है वो आई की पुत्री है, यहाँ तक क्लियर। उसके बाद आपसे पूछा है डी एम, डी एम से किस प्रकार संबंधित है, डी जो है एम से किस प्रकार संबंधित है। तो देखो ये हालांकि पहले सबसे पहले देखो नीचे जनरेशन में है, दादाजी तीसरे जनरेशन में आते, ये तो नहीं होगा, पिताजी आ सकते हैं, पोता भी नहीं आएगा क्योंकि तीसरी जनरेशन में है, पुत्र, पुत्र आ सकता है और पिता बी और डी में आपका कोई एक ऑप्शन होगा। अब देखो आपका ये कौन है, इसकी मदर, ये इसके पिता हैं, तो इसके भी पिता होंगे भाई, ये दोनों बहन भाई हैं, तो इसके पिता और ये इसकी मदर, तो कौन होगी आपकी ये, ये कौन हो जाएगा इसका भाई, डी जो है वो बोला डी एम से किस प्रकार संबंधित है, तो डी जो है पुत्र होगा, डी जो है पुत्र होगा, तो ऑप्शन इसलिए आपका जो है डी आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये, इसमें बोला है ए हैज बी का अर्थ है ए बी का भाई है। फिर से आप निकालो, सीधा सा इनका सॉल्यूशन करते चले जाओ। परसेंटेज का अर्थ है ए बी की पत्नी है, तो एस जो है एस वाइफ है आपकी डी की, पॉजिटिव। उसके बाद देखिए हैज का अर्थ दिया है, हैज का अर्थ है ए बी का भाई है, तो डी जो है भाई आपका किसका जाएगा भाई, एफ का जाएगा। ठीक, अब आपको बढ़ना है इन दोनों के बीच में, एफ और जी के, एफ और जी के बीच में at the rate, at the rate का अर्थ है ए बी की पुत्री है, तो एफ जो है पुत्री है आपकी किसकी भाई, जी की, बन गया। उसके बाद देखो नेक्स्ट अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर एंड, एंड का अर्थ है ए बी का पति है, तो आपका जी जो है वो पति है आपका एच का, ये वाइफ हो गई। उसके बाद देखिए आपको at the rate, at the rate का अर्थ है ए बी की पुत्री है, तो एच जो है जे की पुत्री है, तो यहाँ तक आपका क्लियर, ये आपका डायग्राम आना। उसने पूछा एफ जे एच से किस प्रकार संबंधित है, एफ एच से किस प्रकार संबंधित है। भाई देखो ये इसकी बेटी है तो ये इसकी मदर, ये इसके मदर होगी, ये इसके पिता है, तो एच एफ जो है कौन होगी, पुत्री। ए ऑप्शन जो है आपका राइट होगा, ए ऑप्शन आपका जो है भाई राइट हो जाएगा, ए ऑप्शन आपका जो है राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, ये आपके लिए होमवर्क है, आप इसको खुद से करेंगे, आप ये, ये आपके लिए होमवर्क है, इसको आप खुद से करेंगे, इसका आंसर आप खुद से निकालिए, आपको क्या इसका आंसर समझ में, क्या इसका आंसर आपको समझ में आता है। ठीक है, ये अभी तक मैंने ऐसे क्वेश्चन करा लिया आपको कई सारे। ये भी आपके लिए होमवर्क है, ये भी सेम ऐसी होगा, ये भी सेम ऐसी होने वाला है, और ये भी आपका सेम। तो करीब करीब ये सारे क्वेश्चन आपके जो लास्ट के क्वेश्चन मैंने छोड़े चार पांच क्वेश्चन, ये सारे के सारे आपके जो है होमवर्क हैं। होमवर्क में आप इनको आंसर दीजिएगा क्योंकि सेम क्वेश्चन है, इसी तरीके से क्वेश्चन आपको मैंने जो है ये आपको कराए। ठीक है, तो आप इनको जो है आंसर दीजिए प्लीज़ कमेंट सेक्शन में, क्या इसका सही आंसर हो सकता है। ठीक है, तो डियर्स आप लोगों को ये क्वेश्चन आज समझ में आए होंगे जैसे हम क्वेश्चन ने प्रैक्टिस किया। तो अभी इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।